Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्रिल वाली स्लीव डिज़ाइन शेयर करूंगी जो कि आजकल बहुत ही ट्रेंड में है फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंथ लेंगे, तो लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नाइन इंच रखा हुआ है लेंथ इसका, और इसकी जो गोलाई है sleeves की वो यहाँ से है नाइन पॉइंट फाइव इंच, और इसके बाद इसकी मोहरी है six inch plus two inch extra margin मैंने लिया हुआ है। और यहाँ पे हमने sleeves की जो गोलाई दी हुई है वो थ्री इंच पे दी हुई है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थ्री इंच पे इसकी गोलाई दे दी हुई है। और आप चाहे तो यहाँ पे जिस तरह से सिंपल सा sleeves कट करते हैं सेम उसी तरह से हम इसे कट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने दोनों sleeves एक साथ कट किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसे हम रखेंगे साइड में, और सबसे पहले तो हम डिजाइन बनाएंगे। डिजाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक ली हुई है। इस तरह से लेंथ में आप, आपके पास जितना फैब्रिक हो आप उतना ले सकते हैं। यहाँ पे लेंथ में सॉरी विड्थ में मैंने यहाँ पे थ्री इंच लिया हुआ है, और इसे इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद हमें अच्छे से साइड से सिला लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जिस तरह से इसकी स्टिचिंग कर रही हूँ सेम उसी तरह से बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे इसे स्टिच कर देना है। और ये जो डिज़ाइन है वो बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स, और आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है। तो आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से स्टिच लगा लिया हुआ है। और अब हम यहाँ पे इसे छोटे छोटे फ्रिल बनाएंगे। तो इस तरह से छोटे छोटे हमें यहाँ पे चुन्नट बनाने हैं, बिल्कुल बराबर में हमें बनाने हैं। पूरे फैब्रिक में हम इसे पूरा कर लेंगे बना करके। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जिस तरह से बना रही हूँ सेम उसी तरह से भी आपको पूरे फैब्रिक पे फ्रिल छोटे छोटे बना लेने हैं। और ये जो sleeves है वो बहुत ही सुंदर लगता है बनने के बाद। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे मैंने बना के रेडी कर लिया हुआ है। अब इसे हम दो भागों में कट कर लेंगे दोनों sleeves के लिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो फैब्रिक है वो कम है। इसके बाद अब हम अस्तर को लेंगे, जो हमने sleeves कट किया हुआ था, लाइनिंग को हमें लेना है। इसके ऊपर जो हमने फ्रिल बनाई हुई है उसे रखेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे मैं किस तरह से रख रही हूँ, सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे रख लेना है। और इसके ऊपर हमें हाफ इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई लगा देना है। बिल्कुल अच्छे से आपको इसे मिलाते हुए फैब्रिक के साथ, नीचे वाले फैब्रिक के साथ रखना है। और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए हमें साइड से सिलाई लगा देना है।
और यहाँ पे जो सिलाई है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम मेन फैब्रिक को रखेंगे इस तरह से। उल्टी की तरफ से हमें मेन फैब्रिक को रखना है। जो सीधा पार्ट है वो फ्रिल की तरफ होना चाहिए। मेन फैब्रिक का सीधा पार्ट फ्रिल की तरफ होना चाहिए। इसके बाद अब हम इसे पलट लेंगे और जहाँ पे हमने सिलाई लगाया हुआ है सेम उसी सिलाई के ऊपर हम एक सिलाई लगाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसे इस तरह से हम ओपन कर लेंगे और इस तरह से पलट देंगे। पलटने के बाद यहाँ पे हम एक प्रेस स्टिच लगाएंगे जिससे कि इसकी फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। और ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे कंप्लीट कर लिया हुआ है सिलाई लगा के। इसके बाद अब हम मेन फैब्रिक और अस्तर को साथ में जॉइंट करते हुए सिलाई लगाएंगे, जैसे कि हम सारे फैब्रिक में लगाते हैं। तो बिल्कुल अच्छे से हमें फैब्रिक को प्रेस करते हुए लगाना है हाथों की हेल्प से, जिससे कि फैब्रिक में कोई फुलान ना रहे। और साइड से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जिस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल रही हूँ सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे निकाल लेने हैं। और इसके बाद अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से डेकोरेट करेंगे। तो डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पे यहाँ पे गोल्डन कलर की लेस ली हुई है। आप अपने साड़ी के अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई सा भी कॉन्ट्रास्ट कलर में लेस ले सकते हैं। और इसे यहाँ पे रखते हुए हम अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। और ये जो हमारा sleeves है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। और ये जो यहाँ पे सिलाई है फ्रेंड्स, इसे हम डबल सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे जो हमारा लेस है उसमें हम यहाँ पे डबल सिलाई लगाएंगे और ये हमारा जो sleeves है वो कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.